दोस्तो बहुत बार हम अपनी जरूरत पूरे करने के लिए किसी बैंक या NBFC से लोन लेते हैं बहुत बार ऐसा होता है कि हमारी प्रोपर्टी में कुछ कमी हो या हमारा सिबिल स्कोर कम हो या हम easy way में लोन चाहते हैं तो हम जो है ओनलाइन कमपनियों की तरफ जाते हैं जो ओनलाइन हमें लोन प्रोवाइड करवाती हैं तो दोस्तो बहुत बार जो हम जाल साजी का ठगी का सिकार हो जाते हैं और हमारे पास जो already saving है उसको भी हम कम कर देते हैं उसमें भी जो है हम जाल साजी का सिकार हो जाते हैं जो हमारा अपना पैसा है वो भी जो है वो कमपनिया हड़ लेती हैं तो दोस्तो ऐसे ओनलाइन जाल साजी से ठगी से बचने के कुछ तरीक के आज वित्कुन के मन्त से हम आपको बताएंगे आसा है दोस्तो ये वीडियो आप आन तक देखोगे और पुसना कुछ आपको पाइदा होगा दोस्तो सारे आदमी जीवन में जो आए हैं वो अपना जीवन ही आपन करने के लिए या तो कोई बिजनस करते हैं या कोई नोगरी करते हैं दोस्तो फिर वे फ्यूचर में कोई दिक्कत ना हो इसके लिए वो सेविंग करते हैं और कई बार हमें ऐसे काम पड़ जाते हैं कि हमारी सेविंग जो है वो उस काम को निप्टा नहीं पाती है तो हम अपनी जरूरत पूरा करने के लिए बैंक या NBFC से लोन लेने के लिए जाते हैं बहुत बार बैंक NBFC हमारे को लोन नहीं देती तो कि हमारी जो सीविल है वो खराब होती है या हमारे दोकोमेंट में कोई दस्तावेज में कोई कमी होती है तो हम easy way में लोन चाहते हैं जिसके लिए हम online कमपनियों की तरफ जाते हैं और कई बार दोस्तो हम ठगी क का सिकार हो जाते हैं और जबाशने की अपको तरीगा आज मैं आपको बताऊँगा जो आपको अपनाने चाहिए और आप जालसाजी से बच पाऊगे दोस्तों ये KYC की ज़रूरत है आपके पास OTP आया होगा तो आप तरपया हमें OTP बता देजिए और बहुत बार जो है हमजाल साजवी का जो है सिकार हो जाते हैं तो दोस्तों आपना OTP किसी को भी मत बताओ और KYC के नाम पे तो बिल्कुल मत बताओ और जहां तक हो सके कोई लोन आप किसी बैंक या NBFC से जाकर ले सकते हैं दूसरा दोस्तों वो लुभावने ओफर देते हैं कि आपकी प्रोसेसिंग चार्ड जो है छोड़ दिया जाएगा आप पर ये ओफर आया हुआ है आपको इजनी चूट दे दी जाएगी इस तरह के आपको लुभावने ओफर देते हैं य आपका लोन पास कर दिया है आपका सीवील खराब था फिर भी आपका लोन पास कर दिया है इतनी देर में आपके खाते में पैसा आ जाएगा आप प्रोसेसिंग फीज के नाम पर इतने पैसे हमारे अकाउंट में ट्रांसफर करवा दिये और जब हम ट्रांसफर करवा देते तो वह हमारे फोन नहीं उठाते हैं और हमारे साथ फर्जी वाड़ा करते हैं जाल साजी करते हैं और हमारा जो खुद का कमाया हुआ पैसा होता है जो सेविंग होता है वह इन जाल साजों के पास चली जाती है तो दोस्तों के वाइसी के नाम पर लुबावने ओपर के नाम प चैनल को पसंद आया हो बीडियो पसंद आया हो वीडियो को लाइक कर दो अन्द टेखिए अगर बहुत काम आने वारे वेडियो हैं दोस्तों अगर आप चैनल को सबस्क्राइब करने के साथ बैल आइकन जबाये तक हमारे नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके ओम भी ताइन में खामराम भाईयो